दोस्तों किसी के भी मन की बातें जानने के लिए तीन तरीके होते हैं, लेकिन इन तीनों तरीकों को समझना अतियावश्यक है, यदि आप इन तीनों तरीकों को समझ लेते हैं, तो आप किसी के भी मन की बातें बड़ी ही आसानी से जान सकते हैं, समझ सकते हैं, तो चलिए, इ बड़ा भाई रहा करते थे। जिससे हमारी फसलें बच सकती हैं। जिससे वो जानवर उसके खेतों से भाग जाते एसा करते करते कई दिन बीच चुके थे। तभी एक दिन उसके खेत में एक हिरन भागता हुआ आता है और वह खेत के बांध को तोड़ कर वहां से भाग गया। लेकिन उसी हिरन का पीछा करते हुए एक राजा भी उस खेत में आ पहुचा। तभी राजा की नजर उस अंधे भाई पर पड़ती है। राजा उस व्यक्ति से कहता है देखो मैं यहां पर एक जानवर का पीछा करते हुए आया हूँ। क्या तुमने उस जानवर को यहां पर देखा है। इस पर वो व्यक्ति कहता है हे राजन मैं तो अंधा हूँ। मैं भला किसी जानवर को कैसे देख सकता हूँ। लेकिन मैं आपको इतना जरूर बता सकता हूँ कि जो जानवर मेरे खेतों से होकर भागा है वो आपके लायक नहीं है। आप उसके पीछे अपना समय यूही व्यस्त कर रहे हैं। राजा उस अंधे व्यक्ति की बात सुनकर बड़ा अचरज में पढ़ गया। वो ये सोचने लगा कि आखिर ये तो अंधा है। फिर इसे कैसे पता कि जिस हिरन को मैं तलाश रहा हूँ वह हिरन मेरे लायक है ही नहीं। ये अंधा व्यक्ति मुझे कैसे बता सकता है। तभी राजा उस अंधे व्यक्ति से कहता है, कहीं तुम मुझसे जूट तो नहीं कह रहे है। एक तरफ तुम ये कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरफ तुम ये भी कह रहे हो कि जो जानवर यहां से भागा है वो मेरे लायक नहीं है। आप उसके पीछे अपना समय व्यर्थ ना करें। यदि वह हिर्णी हुई और गर्भवती हुई तो वह हमारे शिकार के लायक नहीं है क्योंकि हम तो एक हिरन का पीछा कर रहे थे। इसलिए जाओ और पता करो कि क्या वो हिर्णी है। सेना पती राजा से आग्या लेकर आगे की ओर बढ़ चलता है। और कुछ देर बाद जब वह वापस लौट कर आता है तो वह राजा को कहता है। हे राजन इस अंधे आदमी ने जो भी बातें कहीं हैं वो बिलकुल सही है। वो एक हिर्णी ही है और वह गर्भवती भी है। यह सुनकर राजा आश्चर चकित रह गया। उसे समझ नहीं आ रहा था कि आखिर अंधा आदमी कैसे पता कर सकता है कि वह जानवर एक हिर्णी है। और तो और वह गर्भवती है। भला एक अंधा आदमी यह कैसे देख सकता है। यह कैसे जान सकता है। आखिर इसे यह कैसे पता चला। ऐसे कई सारे प्रश्ण अब राजा के मन में उमडने लगे। अब राजा ने यह ठान लिया था कि मुझे इस बात की तहह तक पहुँचना ही है कि आखिर ये अंधा आदमी कैसे जानता है कि वह जानवर एक हिर्णी है। ये सोच कर राजा उस अंधे आदमी के पास जाता है और उस अंधे आदमी से कहता है देखो मैं ये तो नहीं जानता कि तुम सच मुझ अंधे हो या नहीं लेकिन मैं तुम से एक बात जानने आया हूँ क्या तुम मेरे प्रश्ण का सही सही जवाब दोगे। इस पर अंधा व्यक्ति कहता है हे राजन आप जो कुछ पूछना मुझसे पूछ सकते हैं मैं आपको बिल्कुल सच सच जवाब दूगा इस पर राजा कहता है देखो एक तो तुम कहते हो कि तुम अंधे हो और दूसरी तरफ तुमने यह बता दिया कि जिस जानवर का पीछा मैं कर रहा हूँ वह एक हिरनी है और तो और वह गर्भवती भी है आखिर तुम्हें यह कैसे पता चला तुम्हारे खेत में और भी तो जानवर आते होंगे और भी तो जानवर यहां से गुजरते होंगे फिर तुमने यह कैसे अंदाजा लगाया तभी वह अंधा व्यक्ति राजा से कहता है हे राजन आप जिस हिरनी का पीछा कर रहे थे वही हिरनी जब मेरे खेत में आई उसकी रफतार और उसके भागने की आहट से मुझे यह एहसास हो चुका था कि यह एक हिरनी है और मेरे खेत की जो बांध है वह बहुत छोटी है उसकी उंचाई ज्यादा नहीं है यदि कोई हिरन होता तो उस बांध को बड़ी आसानी से लांग जाता लेकिन वह हिरनी इस बांध को तोड़ कर भागी है और यदि वह इस बांध को छलांग लगा कर पार करने का प्रयास करती तो इससे उसके बच्चे को खत्रा होता और इसी बात से मैंने यह पता लगा लिया कि वह गर्भवती है इस कारण वह ज्यादा उंची छलांगना लगा कर मेरे खेत की बांध को तोड़ते हुए भाग गई इस पर राजा के मन में एक और प्रशन उठा राजा ने कहा किन्तु तुम्हें कैसे पता चला कि वो एक हिरनी ही है और भी तो कोई जानवर यहां पर आ सकते हैं इस पर वो अंधा व्यक्ति कहता है हे राजन मैं पूरा दिन सुभह शाम यहीं पर बैठा रहता हूँ और मेरी सुनने की शक्ती बहुत तेज है मैं ये बाफ जाता हूँ कि कौन सा जानवर मेरे खेत में आया है और उसी के आधार पर मैं जोर जोर से चिलाता हूँ ताकि वो मेरे खेत से भाग जाए और मेरे खेत की फसलों को नश्ट ना कर पाए राजा उस अंधे आदमी का ये जवाब सुनकर पूरी तरह से संतुष्ट हो चुका था वो मन ही मन ये सोच रहा था कि आदमी भले ही अंधा हो लेकिन ये तो बड़ा ज्यानी मालूम पड़ता है इस आदमी से कुछ ना कुछ तो काम निकलवाना ही चाहिए ये विचार लिये हुए राजा वहां से वापस अपने महल की ओर लोट जाता है राज महल पहुँचते ही राजा उस अंधे व्यक्ति से कहता है आप तो बड़े ज्यानी व्यक्ति है आपको किसी भी बात का पता बड़ी आसानी से चल जाता है आज मैंने आपको यहाँ पर इसलिए बुलाया है क्योंकि मैं आपसे यह जानना चाहता हूँ कि मेरी पत्नी पतिवरता है या नहीं इस पर वो अंधाव्यक्ति कहता है हे राजन ये कैसा प्रशन हुआ इस पर राजा कहता है, मैंने आपसे बिलकुल उचित प्रश्न किया है, मुझे इस प्रश्न का उत्तर दीजिए इस पर वो अंधा व्यक्ति कहता है, हे राजन, ये सारी बातें जाने दीजिए आपकी शादी को इतने साल बीच चुके हैं, और अब आप ये बात क्यों जानना चाहते हैं, आपके मन में ऐसे प्रश्न क्यों उठ रहे हैं इस पर राजा जिद करते हुए कहता है, देखिए, आपको मुझे इस प्रश्न का उत्तर तो देना ही होगा यदि आप मुझे इस प्रश्न का उत्तर नहीं देंगे, तो मैं आपको मृत्युदंड दे दूँगा राजा के मुख से यह बात सुनकर वो अंधा व्यक्ति कहता है, हे राजन, यदि आप इस प्रश्न का उत्तर चाहते हैं, तो उसके लिए आपको मेरा एक काम करना होगा राजा कहता है बोलो मुझे क्या काम करना होगा इस पर व्यक्ति कहता है इसके लिए आपकी पत्नी को मेरे साथ कमरे में अकेले छोड़ना होगा उस अंधे व्यक्ति की यह बात सुनकर राजा पहले तो क्रोधित हो जाता है लेकिन फिर कुछ सोच विचार करने के बाद वह उस व्यक्ति की बात मान लेता है और अपने सेनापति को आदेश देता है सेनापति जी इस व्यक्ति को और मेरी पत्नी को एक कमरे में कुछ देर के लिए अकेला छोड़ दे सेनापति बिलकुल वैसा ही करता है अब राजा की पतनी और अंधा आदमी एक कमरे में बंद हो चुके होते हैं तभी वो अंधा आदमी राजा की पतनी से कहता है मुझे आपको छूना है इस बात पर रानी अत्यधिक क्रोधित हो जाती है और उस अंधे आदमी को वो पकड़ पकड़ कर पीटने लगती है कभी हाथों से तो कभी लातों से तो कभी पटक पटक कर इस तरह से उन्होंने उस अंधे आदमी की खूब पिटाई की उसके बाद किसी तरह से वह अंधा आदमी अपनी जान बचा कर वहां से भाग निकलता है और वह राजा के पास पहुँचता है और वह राजा से कहता है हे राजन आपकी पत्नी पतिवरता नहीं है ये बात सुनकर राजा अत्यधिक क्रोधित हो उठता है और राजा अपनी तलवार निकालकर सीधा अपनी पत्नी की ओर जाता है और क्रोधित होकर वह अपनी रानी से कहता है रानी जी, आज में जो भी सवाल आप से करने वाला हूं उसका मुझे सच-सच जवाब दीजिएगा और यदि आपने एक शब्द भी जूट कहा तो मैं आपका अभी के अभी सर धड़ से अलग कर दूँगा तब ही आगे वह राजा कहता है मुझे बताइए क्या आप पतिवरता हैं या नहीं इस पर रानी कहती है हे राजन, आप भले ही मुझे जान से मरवा दीजिए लेकिन मैं पतिवरता नहीं हूँ राजा यह बात सुनकर बहुत खुश हुआ क्योंकि उस अंधे आदमी ने जो भी कहा था वह बिल्कुल सच था यह बात सुनकर तुरंत ही राजा उस आदमी के पास पहुँचता है और आकर उस अंधे आदमी से कहता है तुम्हें कैसे पता चला कि मेरी पत्नी पतिवरता नहीं है इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन बड़ी सीधी सी बात है मैंने तो आपकी पत्नी से बस इतना ही कहा था कि मुझे आपको छूना है और इस बात पर वह इतना क्रोधित हो उठी कि उन्होंने गुसे में आकर मुझे लाद घूसों से पीटना शुरू कर दिया और भला कोई औरत किसी और मर्द को कैसे चू सकती है लेकिन उन्होंने न आव देखा न ताव बस लाद घूसे मुझे पर बरसाने शुरू कर दिये वह भी तो एक चूना ही हुआ और एक पतिवरता नारी कभी भी पराय मर्द को नहीं चूती जब मैंने उसे चूने के लिए कहा था तो वह उस वक्त मुझे मना कर सकती थी लेकिन उन्होंने तो मुझे पीटना शुरू कर दिया और देखते ही देखते उन्होंने मेरे पूरे शरीर को छू लिया अब आप ही बताईए ऐसी स्त्री भला पतिवरता कैसे हो सकती है इस पर राजा कहता है तुम तो बड़े ज्यानी मालूम पढ़ते हो अच्छा ठीक है चलो तुम मेरे एक प्रश्न का और जवाब दो यदि तुमने मुझे इस प्रश्न का सही सही जवाब दे दिया तो मैं तुम्हें यहां से जाने दूँगा आगे राजा उस अंधे आदमी से कहता है कि तुम मुझे यह बताओ क्या मैं सच में अपने पिताजी का ही बेटा हूँ या फिर किसी और का इस पर वह अंधा भी कहता है हे राजन इस बात से आपका क्या लेना देना आप किसी की भी उलाद हो आखिर आप हैं तो इस राज्य के राजा इसलिए इस प्रश्न को जाने दीजिए लेकिन राजा कहता है नहीं नहीं मुझे इस प्रश्ण का सही सही जवाब चाहिए अन्यथा यह प्रश्ण मुझे हमेशा परेशान करता रहेगा इसलिए मैं इसका सही सही जवाब जानना चाहता हूँ यदि तुम इसका सही सही जवाब दे देते हो तो तुम यहां से जा सकते हो मैं तुम्हें नहीं रोकूंगा इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन इसके लिए तो मुझे आपके मां के पास भी जाने की कोई आवश्यक्ता नहीं है मैं आपको अभी अभी यह बता सकता हूँ कि आप किसकी ओलाद है लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूँ कि आप मुझे से एक वादा करें कि आप मुझे पर क्रोध नहीं करेंगे राजन ने कहा मैं तुम से वादा करता हूँ मैं तुम पर क्रोध नहीं करूँगा इसके बाद वह अंधा आदमी राजा से कहता है हे राजय आप है तो अपने ही पिता के पुत्र लेकिन आप पर एक कंजूस सेठ की छाया पड़ी हुई है ये सुन राजय बहुत क्रोधित हो उठा और वह तुरंत तलवार निकाल कर अपनी मां के पास जा पहुँचा वह वहाँ पर पहुचने के बाद अपनी मां से कहता है मां मुझे सच सच बताईए क्या मैं अपने ही पिता का पुत्र हूँ या नहीं यदि आपने मुझे सही सही नहीं बताया तो वह यहीं पर अपने प्राण त्याग दूगा मुझे बताओ क्या सच है इस पर उस राजा की मा कहती है बेटा तू है तो अपने ही पिता का पुत्र लेकिन तुम्हारे उपर एक कंजूस सेट की छाया पड़ी हुई है जब मैं एक बार नहाने के बाद अपना मुह आइने में देख रही थी तभी उस कांच के पीछे मुझे एक कंजूस सेट नजर आता है और उसी की छाया तुम पर पड़ चुकी है ये सुन राजा बहुत खुश हो जाता है और वह तुरंत दोड़ा दोड़ा वापस उस अंधे आदमी के पास पहुँचता है और उस अंधे आदमी से कहता है तुम्हें ये कैसे पता चला कि मुझे पर एक कंजूस सेट की छाया पड़ी हुई है इस पर वह आदमी कहता है हे राजन आपने मुझे सारे सवाल पूछे जिनका जवाब मैंने आपको सही सही दिया है यदि कोई और राजा होता तो मुझे इसके बदले में धेरों सारे इनाम मिल चुके होते लेकिन अब तक आपने एक फूटी कौडी तक नहीं दी है इस बात से ही मैंने अंदाजा लगा लिया था कि आप बहुत कंजूस हो यह बात सुनकर राजा जोर जोर से हसने लगा और कहता है कि आप जो भी मांगेंगे वो हमें आपको अवश्य दूँगा लेकिन मुझे यह बताओ कि तुम्हें कैसे पता चल जाता है कि कौन सी बात सही है और कौन सी गलत तुम किसी भी बात का इतना सटीक और सही जवाब कैसे दे पाते हो इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन मैं तो वैसे ही अंधा हूँ यदि मेरी आँखें होती तो मैं किसी की भी मन की बातें बड़ी सरलता से जान लेता मन की एक भाषा होती है और ये भाषा मनुष्य के शरीर के व्यवहार के रूप में देखी जा सकती है उसकी आँखों से उसके होटों से उसके काम करने के तरीके से उसकी क्रियाओं से पता किया जा सकता है कि उसके मन में क्या चल रहा है उसके आधार पर हम किसी के भी मन की बातें जान सकते हैं लेकिन मैं तो अंधा हूँ, मैं देख नहीं सकता इसलिए मैं क्रियाओं से देखता हूँ यदि मुझे कोई बात जाननी हो तो अगले आदमी को कुछ काम देना पड़ता है जिस पर वह व्यक्ति किस प्रकार काम करता है, किस तरीके से इस काम को करता है उसके आधार पर ही मैं यह पता कर पाता हूँ कि उसके मन में क्या चल रहा है तब ही वह राजा कहता है तो क्या इसका अर्थ यह हुआ कि मैं भी किसी के मन की बातें जान सकता हूँ इस पर वह अंधा आदमी कहता है हे राजन अवश्य आप भी किसी भी व्यक्ति के मन की बाद जान सकते हैं किन्तु उससे पहले आपको अपने उपर काम करना होगा और वह काम है अपने मन को शांत करना अपने मन को वर्तमान में लाना होगा जिसके लिए मैं आज आपको तीन तरीके बताने वाला हूँ और ये तीनों ही तरीके बड़े ही आसान और सरल हैं किन्तु हे राजन उससे पहले आपको एक काम करना होगा अपने मन को एकाग्र करना होगा जब हम अपने मन को एकाग्र करते हैं अपने मन को वर्तमान में लाते हैं तो हम दूसरे के मन की बात जान सकते हैं क्योंकि वह आदमी अभी भी अपने मन में वर्तमान में ही सोच रहा है और हमें भी मन को वर्तमान में ही लाना होगा तभी हम उसके मन की बातें जान सकते हैं यदि हम अतीत में हुई घटनाओं के बारे में सोच रहे हैं तो वह जो अगला आदमी वर्तमान में सोच रहा है। वर्तमान में अपने मन में बात कर रहा है, वह हम कैसे जान पाएंगे। क्योंकि हम तो अतीत की घटनाओं में डूबे हुए हैं, इसलिए किसी के भी मन की बात जानने के लिए, सबसे पहले हमें हमारे मन को एकाग्र करना होगा, उसे वर्तमान में लाना होगा। आगे वह व्यक्ति राजा से कहता है, हे राजन, जो तीन तरीके में आपको बताने वाला हूँ, इन तीन तरीकों से बड़ी आसानी से किसी के भी मन की बातें जान सकते हैं। उसके बाद वो अंधा आदमी राजा से कहता है, हे राजन, जो सबसे पहला तरीका है, वो है आँखों पर ध्यान देना. किसी व्यक्ति से बात करते वक्त उसकी आँखों में देखना, उसकी आँखों पर ध्यान देना जो सबसे ज़्यादा जरूरी है क्योंकि आँखें बोलती नहीं पर बहुत कुछ कह जाती है यदि हम किसी व्यक्ति की आँखों के इशारों को समझना सीख जाएं हम यह जान पाएंगे कि व्यक्ति के दिमाग में क्या चल रहा है, वो क्या सोच रहा है और अभी वह क्या करने वाला है मेरे पास आँखें नहीं हैं, लेकिन मैंने अपने गुरू से यह विद्या सीखी है क्योंकि बहुत सालों पहले मेरे पास आँखें थी और मैं उस वक्त लोगों के मन की बातें केवल उनकी आँखों से ही जान लेता था इसलिए यदि आप भी दूसरों की मन की बातें जानना चाहते हैं तो आपको भी उनकी आँखों पर गौर करना चाहिए जैसे कि उनका आकार कैसा है वह कब, कहां और किधर देख रहे हैं यदि उसकी आँखें यहाँ वहाँ घूम रही है जब आप उससे बातें कर रहे हैं तो वहाँ वह इधर उधर मोड रहा है कभी उपर तो कभी नीचे या कभी आसपास या फिर उसकी आँखें खुश नजर आ रही हैं, या फिर आँखें निराश नजर आ रही हैं, जैसे कि चोर होता है, उसकी आँखों में जब हम देखते हैं, तो हमें यह पता चलता है कि अगले आदमी ने कोई गलती की है, ठीक उसी प्रकार जब हम किसी चालाक व्यक्ति की आँखों में देखते हैं, तो आपको पता चलेगा कि उसकी आँखों में एक भाशा होती है, एक बहुत ही सीधा और आसान तरीका होता है, यदि आपको ये पता लगाना है कि सामने वाला व्यक्ति आपसे जूट कह रहा है, या फिर सही, तो आपको उसकी आँखों पर ध्य जलने का कोई रास्ता ढूंड रहा है और कोई जूट बना रहा है। यदि सामने वाला व्यक्ति आप से कुछ जूट कहने का प्रयास कर रहा है तो वह आपसे नजर नहीं मिलाएगा। वह यहां वहां देखेगा। उपर नीचे देखेगा। लेकिन वह आपकी आँखों में आँखें डाल कर कभी नहीं देख पाएगा क्योंकि उसे डर है कि यदि उसने आपकी आँखों में आँखें डाल कर देखी तो उसका जूट पकड़ा जाएगा और लोगों को सच्चाई का पता चल जाएगा। और इसी प्रकार कुछ और भी भाशाएं होती हैं। जब इन्हें भी समझना बहुत जरूरी है। कभी कभी कोई व्यक्ति अपने चेहरे से जैसे आँख, होट और बहुत से कुछ अलग-अलग व्यवहार करता है। यदि आप किसी व्यक्ति के चेहरे में गौर करेंगे तो आप आसानी से समझ पाएंगे कि वह व्यक्ति निराश है जब व्यक्ति बहुत उदास है या फिर वह बहुत खुश है या फिर उसे कोई बहुत बड़ा दुख है। वह अपने अंदर क्या महसूस कर रहा है। ये सारी बातें हम उसके चेहरे के हाव भाव से पता कर सकते हैं। फिर चाहे इनसान जुबान से कुछ बोले या ना बो बातों के साथ साथ अपना शरीर का जो व्यवहार है अर्थात बौड़ी लैंग्वेज उसका भी पूरा उपयोग करता है। जिससे हमें यह पता चल पाता है कि वह व्यक्ति हमारी बातों पर कितना ध्यान दे रहा है और उसके मन में क्या चल रहा है। शरीर के व्यवहार को देखने के लिए उसके हाथ मटकाने, शरीर मटकाने और चेहरे पर बार-बार हाथ लाने. हाथों का एक दूसरे से मसलना, ऐसी बहुत सी क्रियाएं होती हैं, उस पर हमें ध्यान देना अतियावश्यक है. मन की बात को समझने के लिए हमें शरीर के व्यवहार को भी समझना पड़ता है. यदि हम इन तीन तरीकों को सही तरीके से ध्यान दे कर इन तीन तरीकों को अच्छे से समझ लेते हैं तो हम बहुत जल्दी किसी भी व्यक्ति के मन की बातें बड़ी सरलता और सहजता से जान सकते हैं इसलिए यदि आपको किसी के मन की बातें जानी हैं, तो आपको उसकी आँखों पर, उसके चेहरे पर, उसके शरीर के हाव भाव को और उसके हाथों को ध्यान पुर्वक देखना और समझना होगा, जिससे आप यह समझ पाएंगे कि आखिरकार उसके मन में क्या चल रहा है और ध्यान दे पाएंगे, उन्हें समझ पाएंगे। अन्यथा, आप यदि अतीत की घटनाओं में व्यस्थ हैं, भविश्य की योजनाओं में व्यस्थ हैं, तो आप उस व्यक्ति के हाव भाव पर कभी ध्यान ही नहीं पाएंगे, और नहीं आप कभी यह समझ पाएंगे कि आ आपके मन में क्या चल रहा है आप उनसे क्या जानने आए हैं और इसका सबसे बड़ा प्रमुक कारण यही है कि वह आपको पढ़ सकते हैं आपको समझ सकते हैं आपकी मन की बातें जान सकते हैं क्योंकि उनका मन एकाग्र है शान्त है और यही कारण है कि वह आपके मन की बाते बड़ी सरलता से समझ जाते हैं यदि आपने अब तक पूरी कहानी को सुना है तो मैं आपसे एक छोटा सा अनुरोध करना चाहता हूँ कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करे ताकि मैं आपके लिए और भी ऐसी ही ग्यान से भरपूर कहानियाओं लेकर आ सकूँ नमो बुद्धाय मिलते हैं एक नई कहानी के साथ अगली वीडियो में